जय हिंद दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं अग्निपथ महिला ARMY भर्ती 2022 के कंप्लीट डिटेल्स के बारे में। अगर आप भी ये गर्ल्स कैंडिडेट है तो Indian ARMY के तरफ से ऑफिशियली इसका नोटिफिकेशन आ चुका है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को लेकर, यानी कि कंप्लीट डिटेल्स का ऑफिशियली नोटिफिकेशन Indian Army के तरफ से रिलीज कर दिया गया है और ये नोटिफिकेशन आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी बताएंगे कि एज लिमिट क्या रखा गया है गर्ल्स कैंडिडेट के लिए, इसके अलावा एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या रहेगा, इसके अलावा कौन कौन से पोस्ट पर आपका भर्ती होने वाला है, इसमें Height आपका क्या रहेगा। और आप सभी को बता दें Height में जो है इस साल आपका बदलाव किया गया है, तो ये भी बताएंगे कि आपका Height जो है कितना सेंटीमीटर मांगा गया है। इसके अलावा लॉन्ग जंप आपका कितना रहेगा, वेट कितना मांगा जाएगा, हाई जंप इसमें कितना है, सिलेक्शन प्रोसेस कैसे होगा, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आपको लेकर जाना होगा, सैलरी कितना मिलेगा और पर ईयर आपको कितना छुट्टी मिलेगा, रैली डेट इसका कब से होगा और फॉर्म अप्लाई कब से शुरू किया जाएगा। तो कंप्लीट जानकारी आज की इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगा। वीडियो में आप सभी बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए। तो दोस्तों यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं ये Indian ARMY का ऑफिशियली साइट है और इसी वेबसाइट पर आप सभी यहाँ पे नीचे की तरफ देखेंगे 1 अगस्त 2022 को draft rally notification for Agniveer women, यानी कि गर्ल्स कैंडिडेट के लिए जो आपका अग्निपथ स्कीम के अंतर्गत वैकेंसी होने वाला है उसको लेकर ये ऑफिशियली नोटिफिकेशन जारी किया गया है। तो चलिए इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड करते हैं और आप सभी को बताते हैं कि क्या-क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया इसमें मांगा गया है। तो आप सभी देख सकते हैं ये रहा इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन और नीचे के तरफ इसकी कंप्लीट डिटेल्स दिए गए हैं। तो सबसे पहले तो यहाँ पर देख लीजिए 4 नंबर पैराग्राफ में जो आपका लीव है यानी कि सालाना जो छुट्टी है, आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं एनुअल लीव यानी कि सालाना जो आपको छुट्टी है 30 डे पर ईयर, यानी कि 30 डे जो है आपको पर ईयर जो है आपको छुट्टी इसमें मिलने वाला है। और अगर आपको कोई मेडिकल प्रॉब्लम होता है तो उसके लिए अलग से जो है आपको छुट्टी दिया जाएगा। इसके बाद यहाँ पे पे स्केल के बारे में आप सभी देख सकते हैं, यानी कि सैलरी जो है आपको पर मंथ कितना मिलेगा। तो इसमें जो आपका सैलरी है फर्स्ट ईयर में 30,000 आपको मिलने वाला है। सेकेंड ईयर की बात करें तो सेकेंड ईयर में 33,000 और इसके अलावा थर्ड ईयर की बात करें तो थर्ड ईयर में आपका 36,500 पर मंथ और फोर्थ ईयर में 40,000 पर मंथ आपका सैलरी मिलेगा। लेकिन एक इंपॉर्टेंट जानकारी आप सभी को बता दें कि आपका जो है जितने भी पर मंथ आपका सैलरी मिलेगा उसमें से 30% सैलरी जो है आपका काट लिया जाएगा। तो अगर देखा जाए 30,000 में से पर मंथ फर्स्ट ईयर में तो 21,000 ही आपको इन हैंड आपका सैलरी मिलने वाला है और बाकी सैलरी जो है आपका अग्निवीर कॉर्प्स फंड में जमा होगा। यहाँ पर देख सकते हैं सेवानिधि पैकेज के अंतर्गत आपका जो है यहाँ पे 30% जो है आपका सैलरी है उसमें से काटा जाएगा और इतना ही सैलरी यानी कि इतना ही पेमेंट जो है 30% गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के तरफ से जो है आपको पर मंथ दिया जाएगा। तो यहाँ पे टोटल जो है आपके सैलरी से 4 ईयर में जो है आपके सैलरी से काटकर टोटल 5.02 लाख रुपया होगा और इसके अलावा 5.02 लाख जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के तरफ से आपको अलग से मिलेगा। तो टोटल जो है 10.04 लाख हुआ और अलग से जो है इसका इंटरेस्ट मिलाकर आपको ग्यारह पॉइंट यहाँ पे आप सभी को बता दें ग्यारह पॉइंट इकहत्तर लाख रुपया जो है रिटायरमेंट के समय सेवानिधि पैकेज के अंतर्गत आपको दिया जाएगा। तो आपके ही सैलरी से 5 लाख और 5 लाख जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और कुछ इंटरेस्ट के साथ जो है ग्यारह पॉइंट इकहत्तर लाख जो है 4 साल के बाद आपको रिटायरमेंट के समय जो है पेमेंट दिया जाएगा। इसके बाद दोस्तों आप सभी को बता दें इसमें अलग से जो है अलाउंसेज भी आपको मिलने वाले हैं, तो इसका डिटेल्स यहाँ पे पढ़ सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे लाइफ इंश्योरेंस आपका कवर भी रहेगा और इसके अलावा आप सभी यहाँ पर देखेंगे बेनिफिट यहाँ पे बताया गया है कि अग्निवीर के अंतर्गत आपको क्या-क्या बेनिफिट मिलेगा। तो सबसे पहले जब आप रिटायरमेंट होंगे उस समय आपको जो है सेवानिधि पैकेज दिया जाएगा ग्यारह पॉइंट इकहत्तर लाख। उसके बाद यहाँ पे अग्निवीर स्किल सर्टिफिकेट, आप सभी को बता दें एक अलग से जो है अग्निवीर स्किल सर्टिफिकेट भी आपको मिलेगा और इसका वैल्यू जो है यही रहेगा कि आप सभी जो है अग्निपथ के अंतर्गत काम किए हैं, ये एक तरह से जो है आपका सर्टिफिकेट रहने वाला है अग्निवीर का। इसके अलावा आप सभी को बता दें कि अगर आप सभी 10th पास करके जो है अग्निपथ स्कीम के अंतर्गत Indian Army ज्वाइन किए हैं तो आपको जो है 12th का भी सर्टिफिकेट दिया जाएगा, जो कि बिल्कुल जो है 12th level का आपका रहेगा। तो अगर आप सभी केवल 10th पास रहेंगे तो आपको अलग से जो है 12th का भी सर्टिफिकेट मिलेगा और अगर आप सभी 12th पास है तो फिर सर्टिफिकेट लेने का कोई फायदा नहीं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं भर्ती की डिटेल्स की। तो सबसे पहले तो यहाँ पर देख लीजिए जो आपका वैकेंसी होने वाला है फीमेल कैंडिडेट के लिए, इसमें जो है अग्निवीर जीडी यानी कि जीडी पोस्ट का ही केवल भर्ती होगा, टेक्निकल ट्रेड्समैन क्लर्क इन सभी पोस्ट पर आपका भर्ती नहीं होने वाला है, केवल जीडी पोस्ट पर जो है आपका भर्ती होगा। और इसमें आपका एज लिमिट जो है साढ़े सत्रह से तेईस रहेगा और ये एज जो है एक अक्टूबर, यहाँ पे एक अक्टूबर 2022 के अकॉर्डिंग जो है आपका काउंट होने वाला है। तो एक अक्टूबर 2022 तक आपका मिनिमम साढ़े सत्रह और मैक्सिमम जो है तेईस बरस से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और यहाँ पे Height में जो है इस साल बदलाव किया गया है, इस साल Height जो है काफ़ी ज़्यादा मांगा गया है। आप सभी देख सकते हैं इस साल जो आपका Height है एक सौ बासठ सेंटीमीटर कर दिया गया है और इसको लेकर काफ़ी सारे गर्ल्स भी परेशान है, क्योंकि आप सभी को पता है गर्ल्स कैंडिडेट का Height थोड़ा कम होता है। तो यहाँ पे Height जो है इस साल आपका एक सौ बासठ सेंटीमीटर रहेगा। अगर इसे आप फीट में देखेंगे तो पाँच फीट जो है तीन या चार इंच जो है आपका आएगा, यानी कि इसी बीच में आएगा। यहाँ पे आपको एक्यूरेट बता देते हैं पाँच फीट होगा और इसके अलावा तीन पॉइंट अठहत्तर जो है इंच आपका होने वाला है। तो ये जो है आपका Height मांगा गया है पाँच फीट तीन पॉइंट अठहत्तर इंच और सेंटीमीटर की बात करें तो एक सौ बासठ सेंटीमीटर आपका Height रहेगा। तो अगर इससे आपका कम Height है तो फिर आप फॉर्म अप्लाई मत कीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे इससे कम Height रहने पर आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। और इस साल Height जो है थोड़ा ज़्यादा मांगा गया है।
और वेट जो है आपके Height एंड एज के अकॉर्डिंग जो है मापा जाएगा। इसके बाद एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो टेंथ पास आउट होना चाहिए किसी भी बोर्ड से और ओवरऑल 45 परसेंट आपका मार्क्स होना चाहिए, यानी कि सभी सब्जेक्ट को मिलाकर, और प्रत्येक सब्जेक्ट में आपका 33 परसेंट होना आवश्यक है। तो ये जो है ओवरऑल 45 परसेंट और प्रत्येक सब्जेक्ट में 33 परसेंट आपका टेंथ में होना आवश्यक है, तभी जाकर आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर देखेंगे अगर आप केवल इंडियन गोरखा है यानी कि गोरखा कम्युनिटी से आते हैं तो केवल आपके लिए टेंथ पास मांगा गया है, किसी तरह के परसेंटेज की रिक्वायर्ड नहीं किया गया है। इसके बाद यहाँ पे नीचे की तरफ देखेंगे इसकी फिजिकल की जो डिटेल्स है वो दिया गया है। तो आप सभी को बता दें इसमें जो है फिजिकल के अंतर्गत यहाँ पे देखेंगे आपका रनिंग का जो है जानकारी दिया गया है। तो 1.6 किलोमीटर का आपका रनिंग जो है इसमें होगा और इसमें जो है आपको 7 मिनट 30 सेकेंड का दिया जाएगा समय, यानी कि 7 मिनट 30 सेकेंड के पहले अगर आप सभी रनिंग करते हैं तो आपको ज़्यादा जो है मार्क्स मिलेंगे और अगर आप सभी 8 मिनट तक करते हैं तो उससे थोड़ा कम नंबर आपको मिलेगा, लेकिन मैक्सिमम समय आपको इसमें 8 मिनट मिलने वाला है। 8 मिनट के बाद अगर आपका रनिंग कंप्लीट होता है तो फिर आप डिसक्वालीफाई हो जाएंगे। तो मैक्सिमम जो आपको टाइम है 8 मिनट इसमें दिया जाएगा। इसके अलावा इसमें लॉन्ग जंप होगा जो कि 10 फीट होगा और नीड टू क्वालिफाई यानी कि क्वालिफाइंग नेचर है, इसे केवल आपको पास करना है। और हाई जंप आपका 3 फीट होगा, इसे भी आपको केवल क्वालिफाई करना है। तो लॉन्ग जंप और हाई जंप जो है केवल गर्ल्स कैंडिडेट के लिए मांगा गया है, मेल कैंडिडेट के लिए ये नहीं था। तो ये लॉन्ग जंप और हाई जंप भी आपका होगा जो कि केवल आपको क्वालिफाई करना है। इसके बाद यहाँ पे मेडिकल का डिटेल्स दिया गया है और इसके अलावा आप सभी रिटन टेस्ट का यहाँ पे जानकारी दिया गया है। तो इसके ऊपर तो मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा आप सभी के लिए कि रिटन एग्जाम में क्या-क्या पूछा जाता है। और यहाँ पे देख लीजिए कि डॉक्यूमेंट जो है कौन-कौन से आपको लेकर जाना है। तो डॉक्यूमेंट में आपको तो सबसे पहले एडमिट कार्ड, जो फॉर्म आप फिल करेंगे उसका एडमिट कार्ड रिक्रूटमेंट रैली के 15 दिन पहले आपको रिलीज कर दिया जाएगा। तो एडमिट कार्ड तो सबसे पहले लेकर जाना होगा। इसके बाद आपको 20 जो है फोटोग्राफ आपको लेकर जाना होगा पासपोर्ट साइज का। और इसके बाद एजुकेशनल सर्टिफिकेट में आपका टेंथ का जो सर्टिफिकेट है और मार्कशीट है ये सभी आपको लेकर जाना होगा। और जो भी डॉक्यूमेंट आप लेकर जाइएगा वो जो है ओरिजिनल और टू कॉपी दोनों होना चाहिए, ऐसा नहीं कि केवल टू कॉपी केवल लेकर जाए, इसमें ओरिजिनल भी आपको लेकर जाना है। इसके बाद डोमिसाइल सर्टिफिकेट यानी कि निवास प्रमाण पत्र जो कि आपका तहसीलदार या डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के द्वारा इशू किया गया हो। इसके अलावा कास्ट सर्टिफिकेट ये भी तहसीलदार या डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के द्वारा इशू किया गया हो। इसके अलावा रिलीजन सर्टिफिकेट, अगर आपके पास रिलीजन सर्टिफिकेट नहीं है तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि अन्य डॉक्यूमेंट पर भी आपका रिलीजन मेंशन होता है, जैसे कि टेंथ के मार्कशीट पर या इसके अलावा कास्ट सर्टिफिकेट पर, तो ये मैंडेटरी नहीं है, इस ये अगर आपके पास नहीं है तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। स्कूल कैरेक्टर सर्टिफिकेट आपको लेकर जाना है जो कि स्कूल लेवल, स्कूल कॉलेज या इसके अलावा यहाँ पर देखेंगे स्कूल या कॉलेज से जो हो इशू किया गया हो। तो अगर आप सभी के पास स्कूल कैरेक्टर सर्टिफिकेट नहीं है तो इसे भी आपको बना लेना है।
इसके अलावा एक अलग से फिर कैरेक्टर सर्टिफिकेट आपको लेकर जाना होगा, जो कि सरपंच यानी कि जो विलेज का सरपंच होता है या इसके अलावा म्यूनसिपल जो कॉरपोरेशन है उनके द्वारा जो है इशू किया गया हो। और ये जो है लास्ट सिक्स मंथ यानी कि सिक्स मंथ से ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए रिक्रूटमेंट रैली डेट के अकॉर्डिंग। इसके अलावा जो है रिलेशन सर्टिफिकेट आपके अगर आपके फादर या ब्रदर पहले से जो है Indian Army में जॉब कर रहे हैं तो अगर आपके पास रिलेशन सर्टिफिकेट है तो आप लेकर जा सकते हैं, क्योंकि इससे जो है आपको कुछ बेनिफिट मिल जाएगा। नहीं है तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। इसके अलावा एनसीसीसी सर्टिफिकेट, अगर आप एनसीसीसी किए हैं तो आपको ये लेकर जाना होगा। अगर स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट है तो आप सभी लेकर जा सकते हैं। और इसके अलावा अनमैरिड सर्टिफिकेट, तो ये जो है अनमैरिड सर्टिफिकेट आपको विलेज सरपंच या म्यूनसिपल कॉरपोरेशन यानी कि विलेज सरपंच से जो है आप सभी सिंपली बनवा सकते हैं कि आप सभी अनमैरिड है, तो ये जो है विलेज सरपंच से जो है आप सभी बना सकते हैं। इसके अलावा आप सभी को बता दें, यहाँ पे देखेंगे एफिडेविट भी मांगा गया है, तो एफिडेविट भी आपको लेकर जाना होगा। तो ये सभी डॉक्यूमेंट जो है आपको लेकर जाना है और इसका एज जो है एक अक्टूबर 2022 से काउंट होगा, जैसे कि मैंने आप सभी को बताए हैं। तो ये जो है इसमें कंप्लीट डिटेल्स दिए गए हैं, आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं। इस नोटिफिकेशन का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और इसका रिक्रूटमेंट रैली कब से शुरू हो रहा है इसके ऊपर मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं। अगर आप सभी ये वीडियो नहीं देखे हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। कौन से स्टेट का रिक्रूटमेंट रैली कब है उसके ऊपर मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ। और इसके अलावा इसकी फॉर्म कब से शुरू होगा तो आप सभी को बता दें, इसकी फॉर्म अप्लाई डेट को लेकर अभी कोई भी अपडेट नहीं है। जब भी इसकी फॉर्म अप्लाई का डेट आएगा आप सभी को इन्फॉर्म कर देंगे। तो I hope आप सभी समझ गए होंगे। कोई भी सवाल हो कमेंट सेक्शन में बताइए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।